तो दोस्तों अगर आप भी YouTube पर वीडियोस अपलोड करते हैं तो ऐसे में अगर आपको ये बात नहीं पता है कि YouTube channel से अर्निंग करने के लिए आपको यहाँ पर अपने YouTube channel को मोनेटाइज करना पड़ता है, तब भी आप यहाँ पर YouTube से अर्निंग कर सकते हैं। और अर्निंग करने के लिए यानी कि अपने YouTube channel को मोनेटाइज करने के लिए यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट केसेस हैं। इन तीनों इंपॉर्टेंट केसेस को आपको यहाँ पर कंप्लीट करना पड़ेगा। पहला केस होता है कि आपको यहाँ पर एक हज़ार सब्सक्राइबर और फोर थाउजेंड घंटे यानी कि चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम आपको कंप्लीट करना पड़ता है। ये हुआ पहला इंपॉर्टेंट केस। एंड सेकंड जो इम्पोर्टेंट जो क्राइटेरिया है वो ये है कि आपको यहाँ पर two step verification यानी कि अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना पड़ेगा। सो ये करना पड़ता है। एंड इसके बाद जो, जो लास्ट स्टेप है थर्ड नंबर पे वो ये है कि आपको यहाँ पर ये दोनों क्राइटेरिया कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, जिसके बाद आपके चैनल का रिव्यू किया जाता है। एंड इसके बाद अगर आप एलिजिबल है तो ऐसे में आपका चैनल को मोनेटाइज कर दिया जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपने youtube channel के लिए ये जो सेकंड नंबर का क्राइटेरिया है यानी कि two step verification वो कैसे किया जाता है, ये मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। एंड ब्राउज़र के ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है Y T studio dot com. And इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ वेबसाइट्स देखने को मिल रहे होंगे। So Y T studio type करके सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर में फर्स्ट नंबर पे एक वेबसाइट है studio dot YouTube dot com करके। सो आप सिंपली यहाँ पर इस वेबसाइट पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ऑलरेडी एक अकाउंट इससे लॉगिन कर रखा है, जिसकी वजह से आप यहाँ पर मेरा एक चैनल देख सकते हैं। सो इन केस अगर आपके केस में अगर आपका चैनल ऑटोमेटिकली लॉगिन नहीं होता है या फिर कोई दूसरा चैनल अगर लॉगिन होता है तो ऐसे में आप एक चीज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर सबसे ऊपर में राइट साइड के कॉर्नर में आपका जो भी ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। सो आप सिंपली यहाँ पर उस ईमेल आईडी पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद एक ऑप्शन होगा स्विच अकाउंट का। सो आप सिंपली यहाँ पर ये जो स्विच अकाउंट का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर जिस भी ईमेल आईडी से लॉगिन करना है यानी कि आपका youtube channel जिस भी ईमेल आईडी के साथ अटैच है, जिस भी ईमेल आईडी से बना हुआ है, आप उस ईमेल आईडी पर क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आपका जो चैनल है यूट्यूब स्टूडियो का, जो भी आपका youtube channel है वो ऑटोमेटिकली इसमें लॉगिन हो जाएगा। एंड इसके बाद लेफ्ट साइड के कॉर्नर में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि आपके चैनल का लोगो है और उसी के नीचे में अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसे में आपको यहाँ पर सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, डॉलर टाइप का एक आइकन आपको देखने को मिल रहा होगा जो कि मोनिटाइजेशन टैब है। सो आप सिंपली यहाँ पर ये जो डॉलर टाइप का आइकन है, डॉलर वाला आइकन, आप सिंपली यहाँ पर इस डॉलर टाइप के आइकन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके सामने में मोनेटाइजेशन टैब ओपन हो जाएगा। सो इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसे में आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है सेकंड नंबर पे, वो है two step verification, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीट द बेसिक्स करके एक ऑप्शन है सेकंड नंबर पे। सो आप सिंपली यहाँ पर इसके नीचे में ये जो टर्न ऑन का ऑप्शन आप यहाँ पर देख रहे हैं, आप सिंपली यहाँ पर इस टर्न ऑन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आपको यहाँ पर करना ये है कि आपका जो भी ईमेल आईडी है, जिस भी ईमेल आईडी के साथ आपने इस चैनल को बनाया है, उस ईमेल आईडी को आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। एंड इसके बाद आप यहाँ पर उसका जो भी पासवर्ड है उस पासवर्ड को यहाँ पर आप एंटर कर दीजिए। एंड इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, उस नेक्स्ट वाले बटन पे आप क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने जो भी ईमेल आईडी अभी ऐड किया था उस ईमेल आईडी का जिस भी मोबाइल के साथ वो लॉगिन है वो ईमेल आईडी वो मोबाइल आपको यहाँ पर शो करेगा। एंड ऐसे में अब होगा ही है कि आपके इस मोबाइल पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा गूगल की तरफ से। सो आप सिंपली यहाँ पर जो कंटिन्यू का ऑप्शन देख रहे हैं सबसे नीचे में, आप सिंपली यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आपको यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर है उस मोबाइल में अटैच उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। सो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे में आ, कुछ ऑप्शन दे दिया गया है, जैसे कि how do you want to get codes, text message और फ़ोन कॉल्स। सो आप सिंपली यहाँ पर अपने हिसाब से अगर आप टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए ओ टी पी चाहते हैं तो ऐसे में आप टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक कर दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको कॉल के ज़रिए ओ टी पी सेंड किया जाए तो ऐसे में आप फ़ोन कॉल पर क्लिक कर दीजिए। सो मैं यहाँ पर ये जो टेक्स्ट का ऑप्शन है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। एंड इस टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सबसे नीचे में एक ऑप्शन दिया हुआ है वो है सेंड का। सो आप सिंपली यहाँ पर इस सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, जो भी नंबर आपने अभी यहाँ पर ऐड किया है उस मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। सो आप सिंपली यहाँ पर उस ओ टी पी को इस पेज में फिल कर दीजिए। एंड ओ टी पी फिल करने के बाद सबसे नीचे में एक ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट का, आप सिंपली यहाँ पर इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपके ओ टी पी को वेरीफाई किया जाएगा। एंड वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे में एक ऑप्शन दिया हुआ है वो है टर्न ऑन का। सो आप सिंपली यहाँ पर इस टर्न ऑन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके चैनल का जो two step verification था वो कंप्लीट हो चुका है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे चैनल का जो two step verification है वो कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने youtube channel के लिए two step verification कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ऐसे में आप हमारे इस youtube channel को सब्सक्राइब जरूर करें।